NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT.
बहुत अच्छे। तो ये जो भी सफर है वो पैरेलल चलने वाला है और आपकी बातों से पता चल रहा है हम एक ही लेवल पर नहीं बल्कि तीनों लेवल पर साथ में काम करेंगे। हर कक्षा में तीनों लेवल के छात्र होते हैं और मध्यम से कम गति से सीखने वाले छात्र अभी एफएलएन पूरा करने वाले हैं और इसलिए नैस और पीसा के छात्र रुके रहे, ये उन छात्रों पर अन्याय होगा। हम जो सीखने की प्रक्रिया करने वाले हैं उसमें नए स्तर के छात्र असर लेवल के छात्रों की मदद करेंगे। पीसा लेवल के छात्र नैस और असर दोनों लेवल के छात्रों की मदद करेंगे। इसलिए सिर्फ शिक्षक के भरोसे शिक्षण नहीं होगा। ये छात्र दूसरों की मदद करते हुए आगे जाने वाले हैं। इससे सीखने की गति बढ़ती है। जो छात्र दूसरों की मदद करते हैं उनमें 21वीं सदी के कौशल भी बढ़ते जाते हैं। ये सब फायदे यानी विन विन चीजें हैं। ये सारे छात्रों को साथ में लेकर चलना और फिर भी अधिक गति से आगे जाना, ये सब चीजें एक साथ होती है। ये जो नई प्रक्रिया है उसका ये नतीजा है कि जैसे अभी हमने विश्लेषण किया, असर लेवल के छात्रों के लिए नैस और पीसा लेवल के छात्र शिक्षक के तौर पर उपलब्ध होते हैं। इसलिए अब सिखाने वाले एक ही शिक्षक नहीं पर बहुत सारे शिक्षक तैयार होते हैं। फिर मोबाइल है, पालक भी है और गांव के बाकी के लोग भी है, स्कूल के बाकी के कक्षा के छात्र भी है। इससे गति बढ़ती है और सब साथ में सीख सकते हैं। सारे लेवल के छात्र एक ही साथ आगे जाते हैं और ऐसे हम किसी को रुकने नहीं देंगे बाकी छात्र सीखने के लिए, और ये हम सब लेवल के छात्रों के लिए करेंगे। आपने जो विश्लेषण किया उससे मुझे समझा कि यहाँ पर शिक्षकों को सब कुछ सिखाना नहीं है, सारे छात्र साथ आकर एक दूसरे की मदद से सीखने वाले हैं। उसका फायदा ये होगा कि शिक्षक भी खुश होंगे और हर लेवल के छात्रों का विचार भी इस प्रक्रिया में किया गया है। जी हाँ, इसका मतलब यह भी है कि शिक्षकों को मेहनत कम होने वाली है, श्रम आधे हो जाएंगे, ऐसे हम प्रशिक्षण में कहते हैं। परिणाम दुगने से भी ज्यादा और इस वजह से आनंद और समाधान तिगने से भी ज्यादा। ये हमारा घोषवाक्य है कि अगर ऐसे शिक्षण दिया गया तो श्रम आधे होंगे, परिणाम दुगने से ज्यादा और आनंद तिगने से ज्यादा। ये प्रक्रिया वीजेएनटी स्कूलों में, हर स्कूल में, हर कक्षा में, हर छात्र के साथ की जाए, यही हमारा ध्येय है और हम ये करेंगे।
बढ़िया सर, हर व्यक्ति को यह पसंद आएगा कि उसके श्रम कम हो रहे हैं और परिणाम दुगने हो रहे हैं। हर व्यक्ति यही चीज चाहेगा। बिल्कुल सही है। मानव जो मैं खुद को समझता हूं और जो मैं दुनिया में देखता हूं, तो परिणाम तो चाहिए होते हैं, यश भी चाहिए होता है, लेकिन उसके लिए लगने वाली मेहनत के लिए मैं बौद्धिक मेहनत करने के लिए तैयार हूं। अगर मानव का डिजाइन देखा जाए तो शारीरिक मेहनत कम करने में उसका रुझान है। अगर हमारी किचन में देखा जाए, मेरी मां की किचन में सिलबट्टा होता था, मेरे और मेरे बीवी के किचन में आज मिक्सर ग्राइंडर है। तो शारीरिक श्रम मानव कम करते जा रहा है और बुद्धि का इस्तेमाल अधिक कर रहा है। इसलिए नए टेक्नोलॉजीज और मशीन्स आते हैं। ये चीज शिक्षकों पर भी लागू है। जी तोड़ मेहनत करके शिक्षक बार बार लेक्चर्स लेते रहते हैं, लेकिन ये उनको पसंद नहीं। जी तोड़ मेहनत करके वो सिखाते रहते हैं, पर उनको वो पसंद नहीं। दिमाग का इस्तेमाल करके ज्यादा से ज्यादा छात्र सीखे, ये उनके लिए अच्छा है। शिक्षकों ने सिखाने के बाद भी अगर छात्र ना सीख सके, ऐसा दुख सहने से अच्छा शिक्षकों ने बगैर सिखाए भी छात्र सीख गए, ये सबके लिए अच्छा है, जो यूटोगोजी में होता है। इस नए तरीके के प्रशिक्षण में लर्निंग इंटरवेंशंस द्वारा होता है। ये शिक्षकों को पसंद आएगा, ऐसा मेरा विश्वास है। बहुत जल्दी वीजेएनटी स्कूल के शिक्षक भी हमारे साथ होंगे। वो जल्दी ही परिणाम लाएंगे और वो समाधानी भी होंगे। हम इस चीज पर काम करेंगे। बहुत खूब सर।